हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं CTET MP TET varg 3 के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के IMPORTANT QUESTION। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें। वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर कमेंट करके बताएं आपके कितने आंसर सही रहे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख रहे हैं अभिप्रेरणा मोटिवेशन क्या है, जन्मजात, अर्जित या दोनों। आपको बताना है मोटिवेशन यानी अभिप्रेरणा कौन सा प्रेरक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा जन्मजात। नोट कर लें, अभिप्रेरणा आपका जन्मजात अभिप्रेरक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड, अभिप्रेरणा के कितने स्तर होते हैं? आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड होगा, यानी अभिप्रेरणा आपके कितने स्तर हैं, तीन स्तर होते हैं अभिप्रेरणा के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, निम्न में से सही किया है, आपको बताना है सही क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सी आंसर सही होगा, एम बराबर एन प्लस के डी प्लस के आई सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन नंबर स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। ठीक है, अभिप्रेरणा शब्द की उत्पत्ति लेटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? Very very most important question है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फोर, फोर का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर फोर का यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, फोर का ए आंसर करेक्ट होगा, नोट कर लें। अभिप्रेरणा शब्द की लेटिन भाषा के मोटम शब्द से उत्पत्ति हुई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रेरक कैसे होते हैं, जन्मजात, अर्जित, दोनों या दोनों ही नहीं। Question number five very very most important question है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फाइव का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी सही होगा। प्रेरक होते हैं, जन्मजात भी होते हैं, अर्जित भी होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है स्क्रीन पे, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। अभिप्रेरणा का अर्थ क्या होता है, बुद्धि, लिंग, जिज्ञासा या ऊंचाई। नोट कर लें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। अभिप्रेरणा का अर्थ होता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का बच्चों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी जिज्ञासा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, आंसर जानते हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करेंगे जिससे कि मुझे भी पता चले कि आप लोग तैयारी अच्छे से कर रहे हैं। अधिगम लर्निंग को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है, समायोजन, बुद्धि, अभिप्रेरणा या व्यक्तित्व। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, नोट कर लें अभिप्रेरणा आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर एट, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। अधिगम का चालक क्या होता है? समायोजन, बुद्धि, अभिप्रेरणा या व्यक्तित्व। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर एट का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, नोट कर लें अभिप्रेरणा। अधिगम का चालक कौन होता है? अभिप्रेरणा इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं स्क्रीन पे, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। अभिप्रेरणा अधिगम का आधार है, अभिप्रेरणा अधिगम का आधार है, किसने कहा? स्किनर, सोरेनसन, वुडवर्थ या वाटसन। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, सोरेनसन ने कहा अभिप्रेरणा अधिगम का आधार है। क्वेश्चन नंबर टेन है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, इसलिए आप लोग कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। ठीक है, अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। किसने कहा अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग है? Very very most important question है, रिपीटेड क्वेश्चन है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर टेन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा आपका स्किनर। ठीक है, आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है स्क्रीन पर, अभिप्रेरणा किस भाषा का शब्द है? Very very most important question है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। ठीक है, अभिप्रेरणा बच्चों आपका नोट कर लें, अभिप्रेरणा आपका लेटिन भाषा का शब्द है। ठीक है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका, सॉरी ग्यारह का यहाँ पर बच्चों करेक्ट आंसर होगा डी ऑप्शन होगा, लेटिन भाषा का शब्द है अभिप्रेरणा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर बारह, प्राथमिक प्रेरक कौन सा है? दंड, पुरस्कार, भूख या प्रशंसा। Very very most important question है, आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे सही आंसर क्या होगा। प्राथमिक प्रेरक है। क्वेश्चन नंबर बारह का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा भूख। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। ठीक है, प्यास क्या है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। चालक है, आवश्यकता है, उद्दीपक या दबाव है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए करेक्ट होगा, प्यास किया है एक तरह से आपका चालक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है, भूख है, चालक, आवश्यकता, उद्दीपक या दबाव। ठीक है, कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, फोर्टीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा, भूख क्या है, भूख आपका एक तरह से चालक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, question number fifteen, very very most important question है, आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे। ठीक है, उपलब्धि अभिप्रेरणा का सिद्धांत किसने दिया? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें।
क्वेश्चन नंबर 15 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, नोट कर लें, डेविड सी मैकलीलैंड ने उपलब्धि अभिप्रेरणा का सिद्धांत दिया। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।